Selected. Screen recording.
Hello friends, मैं नीरज आपका टेक एक्सेसिबिलिटी चैनल में स्वागत करता हूँ। फ्रेंड्स, आज एक नए ट्यूटोरियल और नई वीडियो के साथ। फ्रेंड्स, आज का ये वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि आज ये आपके एक व्हाट्सएप जो हमारे सोशल मीडिया एप्लीकेशन है जो हम लोग बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं, इसके एक्सपीरियंस को और ज़्यादा एनहांस करेगा। तो ये एप्लीकेशन आप आपके जो साइटेड फ्रेंड्स हैं या हमारे विजुअली इम्पेयर्ड फ्रेंड्स हैं, कोई भी यूज़ कर सकता है। ये बहुत अच्छी चीज़ है। मैं इस एप्लीकेशन के बारे में बता देता हूँ। फ्रेंड्स, ये एप्लीकेशन हमें इस तरह से मदद करती है। कई बार बहुत सारे लोगों के साथ हमें ऐसे लोगों के साथ भी चैट करना पड़ता है जिनका नंबर हमें सेव करने की ज़रूरत ना पड़े, क्योंकि उनके साथ हार्डली चैट हमारा एक या दो बार होगा और हम लोग बिना नंबर सेव करें किसी के साथ व्हाट्सएप चैट नहीं कर सकते हैं। तो ये एप्लीकेशन यही हमें यूजेबिलिटी देती है कि हमें किसी का नंबर सेव करे बिना हम उनके साथ चैट कर सकते हैं, वो नंबर पे हम लोग कॉल कर सकते हैं, voice call, video call, WhatsApp call, या फिर हम उन्हें कोई मीडिया भी शेयर कर सकते हैं, यानी आपको किसी को फ़ोटो भेजना है या डॉक्यूमेंट भेजना है बिना नंबर सेव करें, और उसकी हिस्ट्री भी रखेगा। तो इस एप्लीकेशन के जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, तो आप इस लिंक को डाउनलोड करें एप्लीकेशन को, और इसका इससे रिलेटेड और कोई प्रश्न होगा तो आप मुझसे पूछ सकते हैं ग्रुप में या फिर यहाँ पे कमेंट बॉक्स में। तो ये हम लोग शुरू करते हैं ट्यूटोरियल। फ्रेंड्स, शायद हो सकता है ये ट्यूटोरियल थोड़ा सा बड़ा हो, प्लीज़ बेयर विथ मी, क्योंकि ये एप्लीकेशन को एक्सप्लोर करना और आपको बताना समझाना बहुत ज़रूरी है। तो मैं ये एप्लीकेशन ओपन करता हूँ। इस एप्लीकेशन का नाम है
Direct message. Menu. Button.
Direct मैसेज।
Possibly. Menu.
तो डायरेक्ट मैसेज ओपन हो गया है। सबसे टॉप लेफ्ट में एक मेनू बटन है। इस मेनू बटन में बहुत ज़्यादा अच्छे आ, कोई ख़ास फीचर नहीं है, मैं फिर भी आपको बता देता हूँ।
Possibly. Menu. Version 2 0 1.
ये वर्जन नंबर बताया है एप्लीकेशन का।
Click to chat. Button.
क्लिक टू चैट, यानी हम पिछले वाले विंडो में चले जाएंगे जो एप्लीकेशन का मेन विंडो रहेगा।
Recent list.
रिसेंटली लिस्ट या हिस्ट्री है, तो यहाँ पे आने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी क्योंकि वहाँ पे भी एक हिस्ट्री का बटन है, वहाँ पे हम लोग चले जाएंगे।
Search profile picture.
सर्च प्रोफाइल पिक्चर, यहाँ से आप, ये भी कोई बहुत यूजेबल फीचर नहीं है।
Are more apps.
डेवलपर की और भी application, share application, rate app, terms and privacy, ठीक है, ये लास्ट है।
Share app. Rate app. Terms and privacy. Terms and privacy.
तो ये मेनू में आपको आने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
Direct message. Version 2 0 1. Click to chat. Button.
क्लिक टू चैट में हम डबल टैप करते हैं, हम लोग मेन विंडो में चले जाते हैं।
Click to chat. Enter WhatsApp number here. Menu. Button. Possibly. Menu.
मैं टॉप लेफ्ट में आ गया हूँ, मेनू। हम लोग इस एप्लीकेशन का लेआउट देख लेते हैं पहले।
Direct message. Heading. iHelp. Button.
हेल्प का बटन है, आपका हेल्प का विंडो ओपन हो जाएगा।
iHistory. Button.
हिस्ट्री, यहाँ पे हमने जिनसे भी चैट करा है अननोन नंबर से, इस एप्लीकेशन के थ्रू आपको वो पूरी हिस्ट्री यहाँ पे मिल जाएगी। मैं इसे आपको दिखा देता हूँ।
iHistory.
Direct message. Back button. Recent list. Heading. Clear all. Button.
यहाँ से आप क्लियर कर सकते हैं सारी हिस्ट्री को।
Search by name. Message. Number. Search field.
आप नंबर से या नेम से आप जो भी अननोन नंबर आपने चैट करी है यहाँ से सर्च कर पाएंगे।
9 8 1 1 7 2 0 8 4 5. Duality. Good morning.
देखिए ये एक अननोन नंबर है, मैंने एक उनका नाम मैंने वहाँ पे दिया था, तो ये और मैंने क्या मैसेज उनसे शेयर किया, चैट किया था, वो मैसेज भी मुझे यहाँ पे मिल गया। तो मैं इसे डबल टैप करके यहाँ से WhatsApp का फिर से मैं व्हाट्सएप कर सकता हूँ, उनसे चैट कर सकता हूँ या डिलीट कर सकता हूँ।
I WhatsApp. Button. Possibly. Phone. I delete. Button. 7 7 5 7 0 0 6 1 3 3.
तो ये दूसरा नंबर है। तो इस तरह से आप अपनी सारी हिस्ट्री लिस्ट यहाँ से देख सकते हैं। हम पीछे जाते हैं,
Direct message. Back button. Direct message. Menu. Button. Direct message. I help. I history. Button.
ये हिस्ट्री हमने देखी। अब हम आगे जाते हैं।
Select country code and enter WhatsApp number.
Select country code and WhatsApp number. तो हमें पहले कंट्री कोड यानी पहले कंट्री को सेलेक्ट करना पड़ेगा।
In 91. Button.
ये ऑलरेडी सेलेक्टेड है। जब पहली बार आप एप्लीकेशन को कॉन्फ़िगर करते हैं तो आपको अपना कंट्री बताना पड़ता है, कंट्री की लिस्ट आ जाती है और फिर आप अपना कोड ऑटोमेटिकली वो ले लेते हैं। तो मेरा ऑलरेडी इंडिया और 91 सेलेक्टेड है यहाँ पे।
Enter WhatsApp number here. Text field.
Enter WhatsApp number, यहाँ पे आप अपना व्हाट्सएप नंबर जो भी आपने कॉपी किया होगा कहीं कोई कहीं से भी आप यहाँ पे पेस्ट कर दीजिए और फिर उनसे आप बात कर पाएंगे। तो मैं आगे बढ़ते हैं।
Text field.
ये अगेन एक टेक्स्ट फील्ड है, यहाँ पे आप अपना मैसेज लिख सकते हैं सामने वाले बंदे को। आपको एड्रेस लिखना है, अकाउंट डिटेल भेजना है या आपको सिर्फ एक नॉर्मल चैट करना है, तो यहाँ से आप उन्हें अपना मैसेज लिख दीजिए या एंटर मैसेज उसका एक नोटिफि नोटिस दिया हुआ है कि आपको पिछले वाले टेक्स्ट बॉक्स में क्या लिखना है।
Enter message. Enter name. Optional. Text field.
Enter name optional है, यानी आपको हिस्ट्री में याद रखने के लिए आपने यहाँ पे उनका नाम यहाँ पे लिख सकते हैं और फिर सर्च भी कर सकते हैं वहाँ हिस्ट्री से। तो ये ऑप्शनल है, आपको लिखना है तो लिखिए, नहीं तो कोई ज़रूरत नहीं, क्योंकि सामने वाले बंदे को ये जाने वाला नहीं है, ये सिर्फ आपके हिस्ट्री के लिए याद रखने के लिए आपके पास रहेगा।
Send. Button.
यहाँ पे सेंड का बटन है, इसको डबल टैप करेंगे तो डायरेक्टली आपका व्हाट्सएप का विंडो ओपन हो जाएगा और वहाँ पे आपका जो मैसेज है वो लिखा हुआ आ जाएगा कंपोज में। आपको सेंड का डबल टैप करना पड़ेगा फिर से एक बार और वो सेंड हो जाएगा। तो इसको पहली बार आप कॉन्फ़िगर करते समय सेंड को जब डबल टैप करेंगे तो आपका व्हाट्सएप का एक्सेस डिमांड करेगा, आपको येस करना है। आगे बढ़ते हैं।
Send media. Button.
Send media, यहाँ से आप अपने फ़ोटो गैलरी का एक्सेस दे सकते हैं और फ़ोटो गैलरी के से कोई फ़ोटो सेलेक्ट कर सकते हैं। और जब सेंड करेंगे तो आपको ये बहुत यूजेबल फीचर नहीं है, क्योंकि आपको ये वापस से व्हाट्सएप का ही विंडो ओपन करेगा, चैट विंडो, और वहाँ से फिर आपको शेयर मीडिया में जाके आप अपने कोई भी मीडिया को शेयर कर सकते हैं। तो आई थिंक इसका कोई बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं रहेगा आपको, तो ये वो भी एक्सेस देता है।
Create link. Button.
क्रिएट लिंक, ये एक बहुत अच्छा फीचर है। सपोज़ कोई एक ऐसा बंदा है, जैसे मैं एग्जांपल देता हूँ, मैं एक आ, कोई प्रोडक्ट की मार्केटिंग कर रहा हूँ और मुझे अननोन यूज़र्स तक जाना है। जैसे फेसबुक सोशल मीडिया एक प्लेटफॉर्म है जिसमें मैं अपने प्रोडक्ट की मार्केटिंग करनी है, तो मैंने वहाँ पे आ, मैं जैसे एंटर व्हाट्सएप नंबर में मैंने मेरा नंबर डाला, मैसेज जो एंटर मैसेज यहाँ पे जो टेक्स्ट बॉक्स है वहाँ पे मैंने मैसेज लिखा, friends if you really like my this product तो kindly contact me on following link. तो और वहाँ पे मैंने यहाँ पे क्रिएट लिंक करा तो ऑटोमेटिकली मेरे नंबर का एक लिंक क्रिएट हो जाएगा जिसे मैं पेस्ट कर सकता हूँ मेरे सोशल मीडिया में। तो ये हमारे नंबर को एक लिंक के फॉर्मेट में क्रिएट कर पाएगा, लिंक के फॉर्मेट में क्रिएट कर देगा और वहाँ से हम आ, सामने वाले बंदे को अगर वो हमारा नंबर सेव ना भी करे तो भी हमें हमसे डायरेक्ट चैट कर सकता है।
Facebook. Now. Shri Ganesh J. Blackety commented on a photo that your tap.
तो आगे बढ़ते हैं।
To contact. Button.
यहाँ से हमारा जो भी व्हाट्सएप कॉन्टैक्ट्स है उनके साथ ओपन करके उनको सर्च करके फिर से उनके साथ चैट कर सकते हैं। तो ये कोई बहुत यूजेबल फीचर नहीं, क्योंकि हम लोग व्हाट्सएप के नॉर्मल विंडो में भी हम लोग के जो सेव नंबर है जिनके साथ चैट कर सकते हैं तो वहाँ से भी सर्च कर सकते हैं।
Direct call. Button.
डायरेक्ट कॉल यानी अगर किसी नंबर हमने कोई नंबर सेव नहीं किया है उससे उससे हमें वॉइस कॉल या वीडियो कॉल करना है तो यहाँ डायरेक्ट कॉल को डबल टैप करेंगे तो व्हाट्सएप का विंडो ओपन हो जाएगा और वहाँ पे हमें वॉइस कॉल और वीडियो कॉल के ऑप्शन आ जाते हैं। तो बिना नंबर सेव करे भी आप उनके साथ बात कर सकते हैं।
Funny text. Button.
फ़नी टेक्स्ट ये एप्लीकेशन का एक ऐसा फीचर है जो आ, कोई बहुत यूजेबल नहीं है, क्योंकि यहाँ पे आप कोई जैसे टेक्स्ट में आपने मैसेज लिखा तो उसे आप रिपीट कर सकते हैं या रिवर्स फॉर्मेट में आप वापस से चाहते हैं, तो ये उस तरह के फीचर का एक्सेस देता है, बट आई थिंक हमारे लिए बहुत ज़्यादा यूजेबल नहीं है, तो आप इसे एक्सप्लोर कर सकते हैं अपने एंड से। हम पीछे चलते हैं, ये लास्ट एलिमेंट था, ठीक है।
Funny text. Button.
तो हम लोग पीछे जाते हैं जहाँ पे हम एंटर व्हाट्सएप नंबर से हम लोग एक चैट करेंगे।
Menu. Button. Pause. Direct. I. I history. Button. Select country code in 91. Enter WhatsApp number here. Text field.
Enter WhatsApp number, मेरे एक दोस्त का नंबर मैंने मेरे कॉपी किया है, उनका नंबर मेरे कॉन्टैक्ट लिस्ट में सेव नहीं है और हम लोग उनसे चैट करते हैं। तो इसको मैंने डबल टैप किया, ओपन किया।
Text field. Is editing. Enter WhatsApp number here. Word mode.
मैं single finger double tap and hold करता हूँ।
Insertion point at start. Paste. Menu item. 9 1 9 8 1 1 7 20845.
उनका नंबर सेव ऑलरेडी जो मेरे पास क्लिप बोर्ड में कॉपी था यहाँ पे आ चुका है। आप अपने कहीं से भी वो जो जो जिनके साथ मैसेज आपको चैट करना है वो पहले कॉपी कर लें और यहाँ पे आप पेस्ट कर लें, या यहाँ पे नीचे क्लिप बोर्ड ओपन हो गया है, आप चाहें तो वो नंबर डायल भी कर सकते हैं।
8 7 0 8 5 2.
देखिए पूरा ये आ रहा है, मैंने ऑलरेडी पेस्ट कर दिया तो मैं आ, ये नहीं करूँगा।
Done. Button. Done. Direct call. Button. Menu.
तो देखिए मैंने
Button. Direct. I. I. Select country code in, in 91. 9 1 9 8 1 1 7 20845. Text field.
ये मेरा नंबर जो मैंने पेस्ट किया था ऑलरेडी आ चुका है। मैं राइट साइड में जाता हूँ, जो टेक्स्ट फील्ड है वहाँ पे मैं मैसेज लिखता हूँ।
Text field. Text field is editing. Word mode. Insertion point at start.
हम गुड मॉर्निंग लिखेंगे।
Cap G. Cap G. P. O. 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 D. D. S- space. Good. B. N. M. M. O. O.
E. R. R. B. N. N. I. I. B. R. N. N. G. G. Good morning.
Good morning लिख दिया हमने।
Enter name. Optional. Text field.
एंटर नेम ऑप्शनल है। मेरे हिस्ट्री में मुझे याद रखने के लिए मैं उनका नाम भी लिख लेता हूँ।
Insertion point at end.
मेरे दोस्त का नाम है गुलाटी जी, तो मैं उनका नाम लिख लेता हूँ।
C. F. Fox. G. G. U. U. L. L. A. A. G. T. T. I. I. N. J. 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 I. I. Text field is editing. Gulati. Word mode. Send. Button.
अब मैं सेंड को बटन को डबल टैप करूँगा तो मेरा व्हाट्सएप का चैट ओपन हो जाएगा और मैं यहाँ से ही आ,
Send media. Button. Create link. Button. To contact. Button. Direct call. Button.
डायरेक्ट कॉल भी कर सकता हूँ। तो वो व्हाट्सएप का ही आ, जो विंडो है वो ओपन हो जाएगा। पहले हम मैसेज को सेंड करते हैं, तो सेंड को डबल टैप करते हैं।
To contact. Create. Send me. Send. Button. WhatsApp. Alert. Starting chat. Compose message. Text field. Is editing. Good morning. Word mode. Insertion point at end.
देखिए ये कंपोज जो बॉक्स है हमारा व्हाट्सएप का वो, वो ओपन हो गया है और यहाँ पे गुड मॉर्निंग लिखा हुआ है। मुझे राइट साइड में स्वाइप करके फिर से एक बार सेंड करना पड़ेगा।
Send. Button.
ये देखिए सेंड का बटन आया है, मैं डबल टैप करता हूँ,
Send. Voice message. Button.
हमारा मैसेज चला गया है।
Your message. Good morning. 8:54 a.m. Delivered to recipient.
देखिए हमारा मैसेज डिलीवर्ड हो गया।
Actions available.
मैं आपको बता देता हूँ ये नंबर मेरे पास सेव नहीं है। हम मैं टॉप में जाता हूँ, टॉप लेफ्ट में देखिए बैक बटन है।
12. Back button. Profile picture. Button. 9 1 9 8 1 1 7 20,845. Online. Heading.
देखिए जो मेरे दोस्त हैं वो ऑनलाइन है और उनका नंबर मेरे पास सेव नहीं है, तो वो नंबर आया और मैंने उन्हें गुड मॉर्निंग कर दिया। तो इस तरह से आप, आप उनसे चैट कर सकते हैं। आप यही, यही नंबर पे वीडियो कॉल भी कर सकते हैं, वॉइस कॉल भी कर सकते हैं और मीडिया भी शेयर कर सकते हैं।
Video call. Button. Voice call. Button.
तो इस तरह से जो मैंने आपको एप्लीकेशन के फीचर्स बताए थे, क्योंकि हमें कॉन्टैक्ट बिना सेव करें हम किसी का चैट नहीं कर पाएंगे व्हाट्सएप पे, लेकिन ये एप्लीकेशन के थ्रू आपको अपने कॉन्टैक्ट लिस्ट को फुल करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो मैं, लेकिन अगर आपके कोई पहचान का नंबर है तो आपको सेव करना ज़रूरी है, लेकिन जिनके साथ रेयरली चैट करनी है या कुछ रेयरली उनके साथ आ, कुछ आ, मीडिया या कुछ हमें चीज़ें शेयर करनी है तो आप बिना नंबर सेव करें यहाँ से आप कर सकते हैं। अब हम लोग पिछले एप्लीकेशन के लेआउट में जाते हैं।
Direct message. Text field. Is editing. Gulati. Word mode. Insertion point at end.
देखिए ये ऑलरेडी जा चुका है, ये पुराना चीज़ बता रहा है, मैं हिस्ट्री में आपको दिखा देता हूँ।
Menu. Button. Direct. Me- iCal. Button. I history. Button. I history. Recent list. Clear off. Search by name. Message. 9 8 1 1 7 2 0 8 4 5. Gulati. Good morning.
देखिए गुलाटी जी को मैंने गुड मॉर्निंग करा, ये, ये ऑलरेडी मेरे हिस्ट्री में भी दिख गया। तो इस तरह का, का इंटरफेस है फ्रेंड्स। ये एप्लीकेशन बहुत यूज़फुल है। तो उम्मीद है कि आपको ये ट्यूटोरियल पसंद आया हो। आप इस एप्लीकेशन को यूज़ करेंगे और अपने जो भी व्हाट्सएप के जो एक्सपीरियंस को और एनहांस कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स ऐसे ही कुछ और इंटरेस्टिंग वीडियो को देखने के लिए आप मेरे हमारे साथ इस चैनल के साथ कनेक्टेड रहें। अपना ख्याल रखें। Stay safe, bye bye.